वेलकम, वेलकम रूवी के कचण में वेलकम मेरे प्यारे प्यारे विवर्स को मेरा प्यार भारा सलाम आज हम चट-पथ्टपटश में भरेव़े करेले बनाते है वह भी मेरे स्टायल मेंबहो. चले स्टार्ट करते अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाल सब्सक्राइब कर बटन दबाएं बराबर पर ये बैल का जो आइकॉन है इसको दबाने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी वीडियो अच्छी लगे थम्स अब दें देखे हमाई पास यहां छे करेले पड़े हैं जो के छीले वे हैं अंदर से निकाले वे हैं और भिगोए हैं तो बेसिकली यहां यही करेला पड़ावा है जो मैं आपको बता हूंगी कि मैंने इसको छीला कैसे काटा कैसे और क्या किया तो अभी हम क्या करते हैं पतीले को ओन करते हैं या चूले को ओन करते हैं और इसमें हम यह बॉल करने के लिए डाल देते है थोड़ा सा पानी और ने इतना डालेंगे कि करेले डूब जाएं तो चलिए आप हम आपको बताते इस साइस के हमारे करेले थे और ये पीलर से अगर आपके पैस पीलर है तो सही है वना तो आप उसको जैसे आलूको कैसे छीलते हैं या गाजरों को ऐसे कर ले तो यह देखें यह थोड़ा से यूं तो उससे फ्राई भी नहीं होता है इसा कुछ लोग इसके चिलके भी खाते हैं। पसंद करते हैं। आगार पसंद करें, तो रखे। हम को हैं especially तो मैं इसको यूजर करूँगी हमाई यह कड़वे का जरा इशू है तो अब इसके आस पास का हम काटेंगे यह देखें इस तरह से थोड़ा-थोड़ा काट लिया ऐसा स्लिट करेंगे जो नीचे तक ना आए एक साइड पे हो तो यह इस तरह से करेंगे और हां जितने करेले ग्रीन होंगे ना डार्क ग्रीन इतने ही वो सकत नी होंगे, ढूगे और जब लाइटर कलर के हो जाएंगे न तो वो बड़े सक्त से हो जाएंगे तो यह देखें हमने इस ता से किया, उसको थोड़ा से खोलेंगे खोलने के बाद इस वैसे चमच से या चूरी से किसी भी चीज से या हातों से इसको बीच को निकाल लेंगे इस तरह से हमने कर लिया था उन करेलो को, फिर हमने क्या किया था एक बरतन में रखा और उसमें मैंने छे करेले में एक टी स्पून नमक और आधा टी स्पून हल्दी लेके डाल दिया तो हल्दी भी कड़वाट को खतम करने में काम आती है यहां मैंना भी चुटकी चुटकी लिये क्योंकि एक है तो यह दोनों को मिक्स करेंगे और अच्छे से आगे पीछे सब जगा लें यह देंखे थोड़ास अंदर ढमेंगे थोड़ास बाहर लगाएंगे इस तरह से करके और मैंने इस तरह से रख दिया था आप इस तरह से रख देंगे तो इससे क्या होगा बिल्कुल करवाहट निकल जाएगी फिर इसको अच्छे से वाश कर लेंगे तकरीबन 20-25 मिनिट ये एक गंटा इस तरह से रख लेंगे तो देखा आपने ये इसी तरह आपको काटना है ह और उबालने के लिए रख देना और अगर आपके कड़वाहट का जादा नहीं है तब आप ऐसा भी कर सकते हल्दी नमक डाल के डायरेक्ट उबाल लिया हमाईया दो दो चीज़े करनी पड़ती क्योंकि उनको बिल्कुल भी हमाईया कड़वा पसन ही नहीं तो ये completely नहीं ह है तो अब हम क्या करते है यह स्टफिंग करेंगे तो उसका चूला ओन करते है और इसमें डालेंगे हम एक चेबल स्पून तेल और उसमें चली जाएगी एक कप चौप कीवी ओमलेट कट प्याज प्याज जादा होगी तब भी क्या है करेले कड़वे नहीं लगते हैं क्योंकि प्याज उसका कड़वाहट ले लेगी चली यहां सौटे होगी जब तक हम अपने करेले जो उबालने के लिए रखें उसके इलावा एक और सात्वा वो कच्छा ही रखेंगे उसको उबालना नहीं है तो उसको लेके हम छोटे-छोटे पीस करेंगे तो यह हल्दी नमक जो भी लगावा है नो यह अच्छा है रहन की तरह रख दें और उसको वाश करने के बाद इस मसाले में डाल सकते हैं लेकिन हमाई यह यूज में यह नहीं आता है तो हमने छोड़ दिया है लेकिन हल्दी नमक लगा के रखें और वह एक बीस पचेस्वेंट के लिए उसको उबालने की जरुवत लिए और जब स्टफ चले और अब यहां चला जाएगा एक टीस्पून भरकर अद्रक का पेस्ट और एक टीस्पून भरकर लच्ण का पेस्ट चले इसको सौटे करेंगे इसको कर हम चाहें तो थोड़ दर के लिए कवर कर सकते हैं ताकि उबाल आ जाये जल्दी से चले अब हम इसमें कुछ अपने मसाले डाल देते हैं जो के कुछ यूँ है एक टेबल स्पून भुना कुटा धनिया आधा टेबल स्पून भुना कुटा जीरा आधा टेबल स्पून पिसिवी सौंप आधा टेबल स्पून चाट का मसाला आधा टेबल स्पून अमचूर प इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे थोड़ा सा पानी और डाल देंगे सौफ की और चाट के मसाले की इतनी अच्छी खुश्बू आने लगी है सौफ जो है वो जान है करे ले की तो सौफ का पाउडर डालना जरूरी है स्किप मत कीजिएगा मिर्चे आपकी मर्जी आप चाहें तो कम डाले ज्यादर डाले और जैसे के मैंने बताया हमाई तेज ज्यादर नहीं होती और हम चटपटा खाते भी है अब इसको चटपटा बनाने के लिए खटपटा मीठा हम टमैटो केचप दालेंगे तो यहां हमाया पस तीन टेबल स्पून केचप है यह डाल देते हैं अर अगर आपको खटपटा मीठा नहीं खाना है तब आप केचप को स्किप करें बाकि सब को कंटीनियू करें ह değil है चले हुआ है आप इस वह expressive सा पाड़ डाल देते हैं तक्रीज बन आद्र कपके आसपास कर और इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं यह देखे, बस इसको हम 85-90% पकाएंगे, तो यह भी लगेंगे 8-10 मिन्ट और यह भी लगेंगे 8-10 मिन्ट, तो मिलते हैं 8-10 मिन्ट में, देखे, 8-10 मिन्ट हो गई है, और हम चूले को बन करते हैं, आपको बताते हैं, करेले लग कैसे रहे, तो बेसे कलिए हमें इसका ना हो, बिलकुल भी, क्योंकि सक्त होगा, तब हम फ्राइ करेंगे, तब भी वो नरम नहीं हो पाएगा, तो अब यह हम निकाल लेते हैं, एक पेपर टाल है इस पर, यह आप ऐसे प्लेट में भी निकाल सकते हैं, चन्नी में भी निकाल सकते हैं, तो आप तो कोई चांस नह नहीं थी, आधा टीस्पून और एक टीस्पून नमक तो जर्वत नी थी, चले, सालन को देख लेते हैं, यह देखें कितना जबदत सा लग रहा है, बस आप देखना है, इसमें यह है, कि हमारे करेले जो है, वो गल गया है, अब वो इतना बारीक थे, कि करेले क्या उसका अ और दोनों को थोड़ा-थोड़ा थंडा होने देते हैं, देखें, यह हमारे थंडा हो गया, यह थोड़ा-थोड़ा अभी गरम है, देखें, हलका-हलका सा यह गरम है, इसमें हलका सा धुआ निकल रहा है, तो अब हम क्या करेंगे, इसमें रोस्टेट बेसन डालेंगे, र रोस्ट कर लिया था हमने ड्राय रोस्ट और मैं रखती हूं भरके अगर आपके पास ना हो तो आप रोस्ट कर लिजेगा तो यह अब हम बाइंडिंग के लिए इसमें डालेंगे यह एक टेबल स्पून में आपको बताती हूं कितना डाल रहे है यह दो डालेंगे और हिला के देखेंगे और आपको बताएंगे कि कैसा लग रहा रिसी में डाल देंगे नीबू आधा नीबू डालेंगे अगर आप चाहे तो एक टीस्पून डालें लेकिन इसमें खट्टा तीखा मीठा सब बड़ा अच्छा लगता है और आप इसको यह गरम है थोड़ा सा तो इसम और जाएगा तो यह तीन डाल चुके हम और यह अधा डालते हैं बस चले आधा हम और डाल देते हैं तो यह औल टुगेदर चार हो गए और यह देखे हमारी कंसिस्टेंसी इग्जेकली यह जो हमें चाहिए और यहाँ देके हमने पैन गरम करने के लिए रखा है इसमें हम डाल देंगे ओई तक्रीवन डाल देंगे 4 डेबल स्पून क्यास पास ओयल 3 से 4 और यह एक उठाएंगे और इसको इसमें भरेंगे थोड़ा सा उपर लगा देंगे मसाला हलका फुलका सा तक इसमें भी फ्लेवर आ जाए और इसको अब रख देते हम पैन में इसी तरह बनाते जाएंगे और डालते जाएंगे चूला हमारा है मीडियम चले यह हमारा लास्ट भी चला गया और आप इसको हम नजर रखेंगे चूले को मीडियम मीडियम टू लो टू मीडियम रखेंगे चूले पर डिपैंड अगर तेज है तो मीडियम लो रखेंगे अधर्वाइज मीडियम रखें और इस पर नजर रख रखेंगे और उसको जब मैं बताओंगी कहा पलटना है चले देखते हैं क्या सिचुवेशन है यह देखे इस तरह से ब्राउन हो गया है तो यह पलट लेते हैं हम अब मसाले वाले पार्ट को हम बहुत जादा देर नहीं रखेंगे आप क्या करेंगे यह जो बैक साइड ऑफ यह करे लाया ना इस पर थोड़ा सा मसाला लगाएंगे इससे यह मजीद प्लेवर पुल से हो जाएंगे अच्छे से हो जाएंगे यहां मसाला लगा दिया इत्ञी देर में हम पलट लेते हैं क्योंकि मसाला लगाएवा पुशन जो हो जो यह जाएगा तो कुछ मसला भी नहीं है तोड़ा सा निकल भी सकतें अन्य थोड़ा कम रखेंगे यह देखिए कि इता हुब्सूरत सा लग रहा है बस इसी तरह 3-4 मेंट तक अच्छे से पलट पलट के और मसाला लगा-लगा के तलेंगे क्योंकि हमने करेले तो वैसे भी 80-90% तो पकाई लियते और भुनावा बेसन है, मसाला जबर्दस से बनावा है बस अच्छे से फ्राय हो जाए मूह में पानी आ रहा है पर मिल के खाएं अच्छे अब थोड़ा सा मसाला और लगा देते हैं यह बार्बीक्यू जैसे नहीं करतें मसाला लगा-लगा के तो वैसे करेंगे तो उससे क्या है के प्लेवर सबसा आ जाएगा यह मैं बता रही हूं आपको यह आपकी मेह फिलो को लूट लेने के लिए यह मैंने आपको क करेले की रेसिपी दी है क्योंकि यह ऐसा है कि हमारिया तो मैंपे लोग को बाद में लूटते हैं हम खुदी लूट लेते हैं और करेले हेल्थवाइस भी बहुत अच्छे हैं खाने चाहिए और अगर कड़वे नहीं है तो और भी मज़ा हैगा एक बस ऐसास हो के करेले हैं अहसास से ज़्यादा नहों चले चूले को करते हैं बन और आप देशाउड करते हैं देखा कैसे जटपड हमारे चटखारे दार भरे वे करेले बन गए अब मेरे तो मुह में बड़ा पानी आ रहा है यह रोटियों के साथ पराठों के साथ चाबलों के साथ रूखे तो माइं ब्लोइंग लगते हैं एज एपिटाइजर एजस्नेक्स चलम में ट्राइकरती और आपने को बताती हूं के लग कैसा रहा है मैंने तो कहाना जैसे मुझे तो रूखे बड़े अच्छा लगते हैं तो मैं रूखे ट्राइकरती हूं हुम् हुम् इस पजट अब बिल्कुल भी कड़वा नहीं है तो अगर आप लोग को हमाई तरह पसंद है बिल्कुल भी कड़वा नहीं तो नमक और हल्दी लगा के रग भी दें और फिर उबाले भी और जरा भी इंट्रेस्ट है कि जरा कड़वा हो तब एक चीज़ कर लें अब लोग के नमक और हल्दी लगा के रग दें जैसे मना आपको बता है छिलके और भीज भी एट किये जा सकते हैं अब यह आप लोग के नाम तो खाना बनता ही है हुम् जल्दी जाएं जाकर बनाएं इसमें जो कैचप भी डाला है उसकी स्वीटने से टश भी आरा है वो भी बड़े मज़े का लग रहा है दामाल मचा दें दावतों में भी बनाएं से प्रिजेंटेबल लगेगा थोड़ा डेकरेशन बगरा भी कर लें वेजिटेरियन नौन वेजिटेरियन सब खोश हो जाएंगा चले जल्दी जाएं बनाएं मज़े करें मज़े करवाएं चलती हूँ दूआओं में याद रखिए चला फिर लॉट के आउंगी खतरनाक रसेपी के साथ लव यू और बाई अल्लाहाफिज